नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। हिंदी फिर से खबरों में है, एक तो धमकी की तरह और एक चतुराई की तरह। कुछ कह रहे हैं कि जिन्हें हिंदी नहीं आती है उन्हें देश छोड़ देना चाहिए, और कुछ कह रहे हैं कि सभी भाषाओं का सम्मान है, लेकिन आपस में संवाद करने के लिए दो राज्यों के लोगों को हिंदी का इस्तेमाल करना चाहिए। तो इसी पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ हैं जो हिंदी में भी लिखते हैं, अंग्रेजी में भी लिखते हैं, आलोचक भी हैं और पत्रकार भी हैं, Ashutosh Bhardwaj. तो आपसे पहला सवाल यही होगा कि जब हिंदी सबसे अधिक बोली जाती है तो क्यों ना इसको राष्ट्रभाषा का दर्जा दे दिया जाए और इसी को लोग कह रहे हैं कि लिंक लैंग्वेज के तौर पर इस्तेमाल किया जाए, ऐसा क्यों नहीं हो सकता?
देखिए, हिंद, हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने का प्रश्न ये शुरू से ही इसका राजनीतिक प्रतिरोध होता रहा है। आप इस बात को समझें कि भारतीय संविधान 22 भाषाओं को रिकॉग्नाइज करता है। साहित्य अकेडमी 24 भाषाओं में अपने वार्षिक सम्मान देता है। तो भारतीय साहित्य, भारतीय संस्कृति, भारतीय भाषाएं, ये सभी मिलकर उस उस भूमि को बनाती हैं जहां हम आज खड़े हुए हैं। इसलिए किसी एक भाषा को अतिरिक्त दर्जा देना मेरे ख्याल से न्यायोचित नहीं है, खासकर जब जबकि हम इसका प्रतिरोध चारों तरफ देखते हों। मेरी समझ में यह नहीं आता है कि हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने की मांग करने वाले यह क्यों नहीं देख पाते कि अन्य भाषाएं कितना प्रतिरोध कर रही हैं। ऐसी मांग कोई कैसे कर सकता है उन भाषाओं के उन भाषाओं को नजरअंदाज करते हुए? अंततः वो भाषाएं भी तो हमारी अपनी भाषा है ना।
थोड़ा सा इस बात को थोड़ा और खोलिए, जैसे कि जो उत्तर भारत में राजनीति करने वाले हैं और जो प्रमुख दावेदार हैं राजनीति के, वे हमेशा कभी ना कभी, जैसे गृह मंत्री AmitShah का ही बयान अगर आप देखेंगे तो कभी ना कभी इस बात को बड़े चतुराई से बोलते हैं कि हिंदी सारे भाषाओं का सम्मान है, लेकिन एक भाषा होनी चाहिए, और वो हिंदी को घोषित करते हैं। इसके पीछे क्या तर्क होता है?
देखिए, ये एक वाला तर्क वही मोनोलिथिक तर्क है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि यूरोप, आधुनिक यूरोप का जो निर्माण हुआ था वो वन लैंग्वेज वन नेशन के आधार पर हुआ था। एक भाषा एक राष्ट्र होगा। आप देखें कि स्पेन की एक भाषा है, जर्मनी की एक भाषा है, इटली की भाषा है, फ्रांस की भाषा इत्यादि इत्यादि। भारत का निर्माण किसी एक भाषा के आधार पर नहीं हुआ है। भारत अंततः मूलतः एक बहुराष्ट्रीय भाषा देश है और बहु बहुभाषीय राष्ट्र है। इसकी संस्कृति को, इसके साहित्य को अनेक भाषाओं ने मिलकर रचा है, जो कि दुनिया में एक बहुत ही दुर्लभ किस्म का फिनोमेना है। मैं आपको एक उदाहरण देता हूं जो शायद भारतीय साहित्य, भाषा और संस्कृति को समझने के लिए एक विराट उदाहरण है।
बताइए।
जब हमारे यहाँ भक्ति आंदोलन शुरू होता है, भक्ति साहित्य आंदोलन, तो वो दक्षिण में tamil संतों से शुरू होता है, tamil भाषाओं में, और वो धीरे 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 उठता हुआ ऊपर आता है, tamil से ऊपर उठकर मराठी, फिर हिंदी और ब्रज, अवधी और फिर पंजाबी और फिर असमी और बंगालिया तक पहुंच जाता है। तो सारी भाषाएं मिलकर उस विराट साहित्य की रचना करती हैं जिसको आज हम भक्ति युग मानते हैं। आज हम मानते, आज हम समझते हैं कि भक्ति साहित्य कितना विराट साहित्य है और वो अपने समय का बहुत प्रोग्रेसिव साहित्य है, बहुत ही दार्शनिक उसका अर्थ भी है। लेकिन ये किसी एक भाषा ने संभव नहीं किया था। ये ये अनेक भाषाओं की, और आप ये एक ये भी देखें कि जो लोग एक भाषा की बात करते हैं वो ये नहीं समझ पाते हैं कि इन तमाम भाषाओं के बीच में एक सूत्र या, यानी कि या, या, यानी कि एक संवाद, एक छुपा हुआ संवाद, आंतरिक एक प्रेम वो हमेशा से रहा है। ये लोग ये उसको नहीं देख पाते हैं उस चीज को।
और एक तर्क यह भी दिया जाता है कि यूरोप जो है समृद्ध इसलिए है उसके देश क्योंकि वहां पर एक ही भाषा है। कहने वाले कभी-कभार ये भी कहते हैं जो भाजपा की तरफ से तर्क देते हैं, और भारत में भारत में बहुभाषा है और हिंदी से ज्यादा अंग्रेजी को तरजीह दी जाती है जो उसकी खुद की भाषा नहीं है। तो इस तर्क में आपको कहां तक नाजायजपन और जायजपन दिखता है?
देखिए, आप यहाँ दो बातें कह रहे हैं। एक पहला आपका प्रश्न है एक भाषा वाली बात कि क्या एक भाषा का होना समृद्ध करेगा किसी देश को या राष्ट्र को। दूसरा आपने कहा हिंदी या भारतीय भाषा बनाम अंग्रेजी। हम पहले की हम पहले प्रश्न को देखते हैं। देखिए, जैसा मैंने स्पष्ट कहा कि यूरोप में, यूरोप के देशों का गठन एक भाषा के आधार पर हुआ है। हमारा भारत एक भाषा के आधार पर गठित नहीं है। इस भारत की शक्ति है बहुत सारी भाषाएं। मसलन कन्नड़ के अनंत मूर्ति, हिंदी के निर्मल वर्मा, बंगाली के महाश्वेता देवी या, या उससे पहले टैगोर, ये आपस में इनका निरंतर संवाद चलता रहता है। और इस संवाद से भारतीय साहित्य, भारतीय भाषाएं, भारतीय संस्कृति और खुद भारतीय राष्ट्र जिसे हम कहते हैं वो बहुत समृद्ध होता है। तो एक भाषा का कोई अर्थ ही नहीं है। या एक भाषा की बात करने वाले इस दे, इस देश की न तो भाषा को समझते हैं, न संस्कृति को, न न इसके साहित्य को। ये सिर्फ और सिर्फ एक राजनीतिक किस्म की डिमांड है। वो अपनी असफलताओं को छुपाने के लिए की गई एक, ये एक मांग है कि चूंकि आपसे कुछ और नहीं हो पा रहा है इसलिए फिर से आप एक मोनोलिथिक किस्म की बात करते हैं कि सब कुछ एक हो जाना चाहिए, एक विधान है, यूनिफॉर्म सिविल कोड इत्यादि इत्यादि। हालांकि वो अलग डिबेट है, वहां नहीं जाएंगे अभी हम।
हाँ, थोड़ा सा आप संक्षिप्त में अगर भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष से लेकर अब तक की हिंदी के संघर्ष की जो यात्रा रही है, जहां पर MahatmaGandhi जैसा व्यक्ति भी हिंदी की वकालत करते हुए दिखाई देते हैं, और उसके बाद की जो प्रक्रिया रही है जहां पर दक्षिण के भारत, दक्षिण भारत के राज्य विरोध करते हैं, उसे अगर आप संक्षिप्त में बता पाएं ये यात्रा कैसी रही है तो, तो ठीक रहे।
देखिए, हमें ये समझना चाहिए कि आज़ादी के आंदोलन के दौरान जब गांधी या और कई अन्य नेताओं ने हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने पर ज़ोर दिया था, उस समय परिस्थितियाँ दूसरी थी। उस समय हमें ऐसे सूत्र चाहिए थे, ऐसे कुछ चीज़ें चाहिए थी, बहुत ही टेंजिबल किस्म की, बहुत ही स्थूल किस्म की चीज़ें, जिनके ज़रिए हम देश को एक एक सूत्र में पिरो सकें। आप देखिए कि उसको हम सिर्फ़ आज़ादी का आंदोलन नहीं कहते हैं, उसको हम राष्ट्रीय आंदोलन भी कहते हैं, उसको नेशनल मूवमेंट भी कहते हैं। तो यानी कि करीब सौ एक साल तक जो हम उन्नीस सौ सैंतालीस से करीब सौ साल से, उससे पिछले से अगर आप चलेंगे अठारह सौ साठ पैंसठ के आसपास से, तो नब्बे साल का ये वक्फा वो है जब तमाम भारतीय नेता, तमाम भारतीय लेखक इस भारत राष्ट्र को कई टुकड़ों में, कई प्रिंसली स्टेट्स में विभाजित इस राष्ट्र को तमाम सूत्रों में पिरोने की कोशिश कर रहे हैं। तो उस समय हिंदी को एक राष्ट्रभाषा बतौर बनाने का प्रस्ताव दिया गया था। उस समय मांग जायज़ हो सकती थी, शायद थी भी 1920-22 में, क्योंकि तब एक अलग किस्म का राजनीतिक माहौल था। हमें अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ने के लिए कई सारी यूनिफाइंग फोर्सेस चाहिए थी, कई सारी ऐसी शक्तियाँ जिनके जिन पर हम खड़ा होकर हम अंग्रेज़ों का मुकाबला कर सके। उस समय हम आपस में आ, हम अपने आप को खंड विखंडों में बटने नहीं देना चाहते थे। लेकिन जब भारत गणराज्य बन गया, जब भारत एक सांस्कृतिक, एक संवैधानिक, एक भौगोलिक स्थायी के रूप में, इकाई के रूप में स्थापित हो गया, उस समय हमें समझना चाहिए कि ऐसी मांगे एकदम संविधान के विपरीत जाती हैं। आप देखिए कि भारत जब बन जाता है, उसके कुछ ही महीनों बाद, नहीं कुछ करीब दो ढाई तीन साल चार साल बाद, मद्रास में एक सेपरेट आंध्र प्रदेश की डिमांड को लेकर एक व्यक्ति भूख हड़ताल पर बैठ जाते हैं, जिनका नाम है पोट्टी श्रीरामुलु। वो वो एक फ्रीडम फाइटर है। उसी भूख हड़ताल के दौरान उनकी मृत्यु भी हो जाती है और नेहरू जो उस समय तक भाषाई राज्यों पर आधार पर राज्यों का विभाजन होने के या उनकी घटना होने के गठन होने के वो उसके पक्ष में नहीं थे, अंततः उन्हें हमारे तमाम राज्यों को भाषाई आधार पर निर्मित करना पड़ता है। तो हमने इन सभी जिस जिस दिन हमने इन तमाम राज्यों को भाषा के आधार पर निर्मित किया, उनका गठन किया, हमने इनकी भाषाई स्वायत्तता को स्वीकार किया है। जब आपने तमिलनाडु को एक, जब आपने महाराष्ट्र को बनाया, जब आपने आंध्र प्रदेश को बनाया, आपने उस भाषा को एक शक्ति दी, उस भाषा को पहचाना, उस भाषा को स्वायत्तता दी। आज लेकिन आप कहें सत्तर साल बाद कि नहीं, अब आप सबको हिंदी को राष्ट्रभाषा मानना है, तो ये पूरा जो इतिहास है हमारा सत्तर साल का या उससे पहले का भी, ये उसको मिटा देना होगा एक तरह से।
और बहुत सारे लोग कहते हैं जानकार कि हिंदी जो है उसकी राजनीतिक शक्ति बहुत ज्यादा है। तो जब उसकी राजनीतिक शक्ति, ये वाला ये वाला कथन अगर सही है, तो वैसे परिदृश्य में अगर पढ़ने लिखने, सोचने समझने और जो भी अभिजात्य वर्ग है उसकी भाषा अगर हिंदी हो और हिंदी में कानून विधान सब कुछ चले, तब तो किसी देश के लिए, उसके नागरिक के लिए बहुत अच्छी बात हो सकती है। तो ऐसी स्थिति में हम क्यों ना कहें कि एक राष्ट्रभाषा होनी ही चाहिए हिंदी के तौर पे।
देखिए, फिर से आप एक बात कहकर दूसरी बात फिर से राष्ट्रभाषा पर ले आते हैं। पहले आपने कहा कि ऐसा क्यों ना हो कि तमाम लोग हिंदी में बात करें। मैं तो कहूँगा अच्छी, ये तो अच्छी ही बात है भाई, तमाम लोग भारतीय भाषाओं में बात करें, हिंदी में करें, कन्नड़ा में, कन्नड़ में करें, बंगाली में करें, मलयालम में करें, इसमें कोई समस्या है ही नहीं। लेकिन जब आप इस पद का इस्तेमाल करने लग जाते हैं कि एक राष्ट्रभाषा हो, उस पद से मुझे आपत्ति है। इससे किसी को आपत्ति नहीं होगी कि हमारा अधिकाधिक काम भारतीय भाषाओं में हो, इससे कौन, इससे कौन इनकार करेगा भाई। अंततः भाषाएं इस देश की संस्कृति, इस देश की जड़ों का रूपक है। हम अपना जो प्राण ऊर्जा ग्रहण करते हैं उन्हीं भाषाओं से ग्रहण कर रहे हैं, तो उसमें काम होना तो अच्छी ही बात है। लेकिन वो काम बतौर एक पॉलिटिकल प्रोजेक्ट के बजाय वो एक सांस्कृतिक एक संरचना, एक सांस्कृतिक आकांक्षा होनी चाहिए मनुष्य की। मसलन हम खुद सीखना चाहें तो हम सीख लें।
इसी बात को मतलब जो भाजपा की तरफ से तर्क आता है या दक्षिण पंथ की तरफ से आता है कि अगर आप हिंदी को राष्ट्रभाषा नहीं बनाएंगे तब तो अंग्रेजी का वर्चस्व आप खत्म कैसे करेंगे, तो इसके खिलाफ क्या तर्क जाता है?
अंग्रेजी का वर्चस्व अगर आपको खत्म करना है तो हिंदी से नहीं होगा, आपको समूह, समूची भारतीय भाषाओं को सम्मान देना पड़ेगा। मैं भाजपा और दक्षिण पंथ से पूछना चाहूंगा, जानना चाहूंगा कि उन्होंने भारतीय भाषाओं को जोड़ने का या भारतीय भाषाओं को सम्मान देने का क्या काम किया है? ऐसा कौन सा उन्होंने साहित्य है या साहित्यिक उपक्रम है जो उन भाषाओं में उन्होंने जिनका प्रोत्साहन दिया है? मैं एक बात आपको बतलाता हूं। मेरे ख्याल से इस पूरे संकट की एक वजह यह भी है कि पिछले करीब 30-40 साल से हमारे यहाँ द्विभाषीय या बहुभाषीय लेखक परंपरा का लगभग पतन हो रहा है। आप देखें कि तीन एक दशक पहले तक की जो पीढ़ियां थीं वो कई भाषाओं में प्रवीण हुआ करती थी। आप अज्ञेय का उदाहरण है, आपको अचंभा होगा, अज्ञेय ने टैगोर का गोरा अनुवाद किया है। न टैगोर का गोरा, मतलब इतना मोटा उपन्यास है और जटिल उपन्यास है, उसको वो बंगाली से वो हिंदी में अनुवाद कर ले जाते हैं वो। आप गोपाल कृष्ण गांधी को लें, अगर आप गोपाल कृष्ण गांधी ने अ सूटेबल बॉय को हिंदी में अनुवाद किया है और tamil जो एंशिएंट tamil का जो क्लासिक है तिरुक्कुरल, उसको वो उसको भी अनुवाद कर रहे हैं। तो ये जो बहुभाषीय परंपरा है, यह परंपरा हमारी भाषाओं को समृद्ध करेगी, न कि एक भाषा वाली राजनीतिक डिमांड। मैं फिर से कहूंगा, ये हमारी सांस्कृतिक आकांक्षा होनी चाहिए कि हम अपनी अन्य भाषाओं से संवाद करें, जो मेरे ख्याल से नहीं हो रहा है दुर्भाग्यवश, या कम है इन दिनों।
आप तो लिखते रहते हैं, हिंदी में भी लिखते हैं, अंग्रेजी में भी लिखते हैं और विश्व साहित्य को भी पढ़ते हैं। आपको क्या लगता है कि भारत में जो बहुभाषीय माहौल है वो किस तरह से पनप सकता है? राजनेताओं को या राजनीतिक शक्ति को कैसे कदम उठाने चाहिए?
देखिए, सबसे पहली बात तो कि वो हिंदी पर जोर देना बंद कर दें, वो सभी भारतीय भाषाओं पर आग्रह करें। और मैं जानना चाहूंगा कि हमारे कितने राजनेता हैं आज की तारीख में जो कि भारतीय भाषाओं को पढ़ते हैं, उनसे अनुवाद इत्यादि करते हैं। आप अगर 60-70 तक के दशक में जाएं, आप देखेंगे हमारे राजनेता तमाम भाषाओं में प्रवीण हुआ करते थे। हमारे साहित्य अकेडमी के सेक्रेटरी जो हमारे जो कृष्णा कृपलानी जी थे, जो हमारे फाउंडर सेक्रेटरी रहे, वो टैगोर के अनुवादक हुआ करते थे। आज आप संस्थाओं की स्थिति देख लें, आज क्या संस्थाओं में जो लोग बैठे हुए हैं, क्या उनके पास कोई भारतीय भाषाओं का वांग्मय है? क्या उनका किसी भारतीय भाषा पर, उसके साहित्य पर अकाट्य अधिकार है? ऐसा तो मुझे नहीं दिखता है। मुझे लगता है कि आज हम भाषा और संस्कृति के नाम पर राजनीति कर रहे हैं, काम नहीं कर रहे हैं। काम अगर हुआ भी था तो हमारे पिछले जनरेशन के लेखकों ने किया है। मैं फिर से आगे, मैं राजनीति की बात नहीं कर रहा यहाँ, मुझे नहीं, मैं सिर्फ ये बताना चाह रहा हूं कि हमारे पिछली पीढ़ियों ने भाषाओं को लेकर काम बहुत अच्छा किया है, जो आज की तारीख में नहीं हो रहा है। अगर राजनेता कुछ करना चाहते हैं तो उन्हें इस काम को प्रोत्साहित करना चाहिए।
इस समय देखा जाए तो भारत में प्रवास भी बहुत ज़्यादा होता है। आप देखिए तो राज्यों से दूसरे राज्यों में जाने वाले लोग बहुत ज़्यादा हैं। वैसी स्थिति में आपको क्या लगता है कि जो सांस्कृतिक निर्माण हो रहा है भाषा को लेकर के, वो किसके पक्ष में हो रहा है? अंग्रेजी के पक्ष में ज़्यादा हो रहा है, हिंदी के पक्ष में हो रहा है, या बहुभाषीय किस्म का है?
देखिए, ये आ, मैं कहूंगा कि भारत में आ, भाषाई सत्ता है, या जो आपने माहौल के निर्माण की बात कही, वो बहुस्तरीय है, वो एक स्तरीय नहीं है। मसलन आपको उदाहरण के तौर पर जिस शहर में आप बैठे हुए हैं इस समय, जहां मैं बैठा हूं दिल्ली, वहां आपको लग सकता है यहाँ की मीडिया पर अंग्रेजी का दबदबा है, यहाँ के समाज समाज पर, इंडियन इंटरनेशनल सेंटर इत्यादि पर अंग्रेजी का दबदबा है। लेकिन आप भी जानते हैं कि थोड़ा सा अगर आप यहाँ से पचास सौ या सौ किलोमीटर दूर जाएंगे तो आपका वही अंग्रेजी मीडिया, वही अंग्रेजी अखबार उसको कोई धेला भर नहीं पूछेगा। मैं अपनी बता सकता हूं, मैंने एक हिंदी भाषी राज्य में काम किया हुआ है, मतलब और भी कई जगह रहा हूं, तो वहां मेरे अंग्रेजी अखबार की जो खबरें हुआ करती थी, उन खबरों से गृह मंत्रालय तो दिल्ली में एक बार को हिल जाया करता था, लेकिन स्थानीय जनता पर उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता था। मसलन सुकमा और सरगुजा और बीजापुर की जनता के लिए यह महत्वपूर्ण था कि वहां का स्थानीय अखबार या स्थानीय हिंदी चैनल वो क्या लिख रहा है। मैं लिखता रहूं दिल्ली में। तो बहुत सारी सत्ताएं हैं, भारतीय भाषाओं की भी सत्ताएं हैं जिसे हम समझते नहीं हैं। हमें लगता है कि अंग्रेजी की अंग्रेजी का एक वर्ग है, निसंदेह वर्ग है, लेकिन भारतीय भाषाओं का भी बहुत बड़ा वर्ग है जहां अंग्रेजी नहीं पहुंच पाई है। और मैं आपको बता सकता हूं बहुत सारे अंग्रेजी लेखक भी उस वर्ग में पहुंचना चाहते हैं, क्योंकि उनको मालूम है अंततः अगर मैं बतौर लेखक पत्रकार अगर मेरी बात बहुत अधिक लोगों तक नहीं पहुंचेगी तो सिर्फ एक, एक, एक भाषा में सिमट के रह जाएगी, तो उससे क्या हासिल होगा।
बहुत सारे दक्षिणपंथी लेखक कहते हैं कि जो हिंदी को थोपने वाला तर्क आता है कि हिंदी थोपी जा रही है, ये उनसे आता है जो अंग्रेजी को प्रश्रय देना चाहते हैं। हिंदी दरअसल थोपी नहीं गई है। उत्तर भारत में आप देखें तो अवधी, ब्रज, मैथिली, ये सब धीरे धीरे समय के अंतराल में जाते जाते हिंदी में समाहित हो गई। तो ये थोपने जैसी कोई बात नहीं है। हिंदी को अपने आप एक राष्ट्रभाषा का वो कहते हैं कि इसी इसी लिहाज से देखा जाए तो उनको राष्ट्रभाषा का दर्जा मिलना चाहिए। इस तर्क में आपको कहां तक जायज ये बात दिखती है?
मैं इनसे ये कहना चाहूंगा कि जब ये कहते हैं कि हिंदी को थोपने वाली बात वो करते हैं जो कि अंग्रेजी को प्रश्रय देते हैं, तो मैं जानना ये कहना चाहूंगा कि आप ब्रज भाषा को राष्ट्रीय भाषा क्यों नहीं बनाते, भोजपुरी को राष्ट्रीय भाषा क्यों नहीं बनाते, हिंदी को क्यों बना रहे हैं, हिंदी ही क्यों? ब्रज में बहुत समृद्ध साहित्य रहा है और अवधि, अवधि में तो रामचरितमानस लिखी गई है जो कि हमारे दक्षिण पंथ का आदि ग्रंथ है आज की तारीख में। तो आप, मैं, मुझे बहुत अच्छा लगेगा जब ये अवधि को राष्ट्रभाषा बना दें। अब क्या अवधि का विरोध कौन कर रहा है आज की तारीख में? जो है खड़ी बोली को प्रश्रय दे रहा है। क्या इसको आप इस तर्क को अगर, अगर हम उस तर्क, उस तर्क का विस्तार करें तो उसका दूसरा स्टेप ये आएगा कि अवधि का विरोध वो कर रहे हैं जो कि हिंदी को प्रश्रय देना चाहते हैं। क्या आप उस तर्क को पसंद करेंगे?
एक बात और कही जाती है कि अगर सरकारी संरक्षण हिंदी को ना मिले तो हिंदी का अस्तित्व समाप्त हो जाएगा, कोई हिंदी सीखना नहीं चाहता है। इस बात में कहां तक दम है?
ये तो निहायत मूर्खतापूर्ण बात है। हिंदी सिनेमा है, देखिए इतना विराट सिनेमा है, पूरी दुनिया भर में जाता है, वो लोग देखते हैं उसे।
अब आपसे ये सवाल कि आप तो हिंदी में भी लिखते हैं, अंग्रेजी में भी लिखते हैं, आपका व्यक्तिगत अनुभव क्या रहा है?
देखिए, मुझे इन दोनों ही भाषाओं ने और इससे परे जाकर तमाम भारतीय भाषाओं ने समृद्ध किया है। मैं आज जो भी हूं, बतौर लेखक, बतौर मनुष्य, बतौर पत्रकार, वो नहीं होता अगर मैं तमाम भारतीय भाषाओं के संपर्क में नहीं आया होता। मैंने आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूं। कुछ एक समय पहले मुझे एक मलयालम शब्द के बारे में पता चला, जिससे वो जो ट्रांसलेशन का जो अर्थ होता है मलयालम, हिंदी में हम जानते हैं ट्रांसलेशन के लिए अनुवाद प्रयोग होता है, बहुत पुराना शब्द चला आ रहा है। मलयालम में शब्द प्रयोग होता है विवर्तनम। अब विवर्त अद्वैत दर्शन का शब्द है। विवर्त के दो पक्ष होते हैं, एक जहां वो सत्य पर एक पर्दा डाल, आवरण डाल देता है, दूसरा, जहां वह एक ऐसा यथार्थ, ऐसा दृश्य प्रस्तुत करता है जो कि तब तक सत्य है, तब तक अंतिम चीज है जब तक कि आप मूल तक ना पहुंच जाएं। आप समझ रहे हैं? विवर्त अद्वैत दर्शन का शब्द है जिसे माया के संदर्भ में इस्तेमाल किया होता है, किया जाता है। एक उसका पक्ष है जब उसने सत्य पर पर्दा डाला, अल्टीमेट रियलिटी पर। दूसरा है जब उसने एक ऐसा यथार्थ प्रोजेक्ट किया, प्रक्षेपित कर दिया कि आपको वही अंत, अंतिम चीज लगने लगा जब तक कि आप मूल तक ना पहुंच पाए। अब जब मैंने इस विवर्त को पढ़ा मलयालम किसी संदर्भ में, एकदम अचंभित रह गया और मैं एकदम मैं अपने मलयाली पूर्वजों के प्रति मैं आदर से भर गया कि उन्होंने क्या शब्द लिखा है आखिर। और ये शब्द हमारा अपना भी है, भारतीय भाषाओं का शब्द है, ये संस्कृत से आता है और हिंदी में भी प्रचलित तो है ही है, लेकिन मैंने हिंदी में अनुवाद के लिए कभी विवर्त का इस्तेमाल नहीं देखा है। तो मैं तुरंत उसको अपनी भाषा में ले आया, अपनी हिंदी में ले आया। तो मैं आपको बतलाना ये चाह रहा हूं कि हमारी भाषाएं आपसी संवाद से बहुत समृद्ध हुई हैं और जिसका मैं अपवाद नहीं हूं। हम जानते हैं कि कृष्णा सोबती, अगर कृष्णा सोबती नहीं होती, उनके पास अगर पंजाबी का बेस नहीं होता, कृष्ण बलदेव वैद के पास अगर अरबी या पर्शियन उर्दू का बेस नहीं होता, वो वैद साहब नहीं बन पाते। निर्मल के पास एक अलग बेस है, तो मुक्तिबोध के पास मराठी का आधार है बहुत सारा। तो हम सर, हम हिंदी लेखक और ये अन्य भाषाओं के लेखकों के लिए भी मेरे ख्याल से सत्य ही होगा, वो अपने अनुभव जब हमें बताएंगे, उन्होंने इन भाषाओं से कितना कुछ सीखा है। तो मैं भी अपवाद नहीं हूं, मुझे हिंदी ने, अंग्रेजी ने और कई अन्य भाषाओं ने बहुत सिखाया है।
आपसे अंतिम सवाल, क्या कहते हैं कि हिंदी हिंदू हिंदुस्तान का ये जो नारा है, इस नारे के प्रति एक लेखक होने के नाते जो बहुभाषी है अपने आप में, उनका क्या राय है? और थोड़ा इसको बताइए कि जब बहुत सारी भाषाएं एक फलक पे, एक भूगोल में होती हैं तो उसका फायदा क्या होता है?
देखिए, हिंदी, हिंदू और हिंदुस्तान एक राजनीतिक नारा है जिसका इस देश की भाषाओं से, इस देश की संस्कृति से कोई संबंध नहीं। ये सिर्फ अपने राजनीतिक हित के लिए दिया हुआ नारा है। जो मैं बार बार कह रहा हूं, भारतीय भाषाएं मिलकर भारत को बनाती हैं, एक हिंदी मिलकर नहीं बनाती है। उसी तरह से एक हिंदू मिलकर नहीं बनाता है, तमाम धर्मों, जातियों, प्रजातियों के लोग मिलकर इस देश को बनाते हैं।
दूसरा कि एक भूगोल में जब बहुत सारी भाषाएं एक साथ काम करती हैं तो उसका फायदा क्या होता है?
हाँ हाँ, देखिए, ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल आपने पूछा है। जिस तरह से तमाम धर्मों का सह अस्तित्व, जिस तरह से तमाम वर्गों का समान और सह अस्तित्व तानाशाही प्रवृत्ति को रोकता है, उसी तरह से तमाम भाषाओं का सहअस्तित्व, जहां सारी भाषाएं एक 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 प्लेटफॉर्म पर हैं, उनको समुचित सम्मान है, वो भी तानाशाही प्रवृत्ति को रोकती है। भाई तानाशाही प्रवृत्ति क्या है आखिर, उसको आप समझिए, उसके मूल में जाइए। उसके मूल में है एक पर आस्था, भयानक रूप से मोनोलिथिक है, मोनिज्म है वो। हर चीज हर जगह उसे एक ही दिखाई दे रहा है, एक ही किस्म की राजनीति होगी, एक ही किस्म की भाषा होगी। तो इस एक के पाखंड को, इस एक के दंभ को, इस एक के अहंकार को तोड़ने का काम अनेक करते हैं। हमारा जो दर्शन, जो हमारी फिलॉसफी है, वो उसी अनेक की है। हम अनेक लोग हैं, एक अगर हो भी, अगर यूनिटी है भी तो, लेकिन अंततः वो डाइवर्सिटी ही है, वो हमारी जो हमारी मूल पहचान है। जो तो सारी भाषाएं मिलकर जब काम करती हैं तो उस एक के अभिमान को तोड़ती हैं, उस तानाशाही के दर्प को तोड़ती हैं।
तो ये थी बहुत ही समृद्ध करने वाली बातचीत Ashutosh Bhardwaj के साथ। इनकी किताब है पितृवध और एक डेथ स्क्रिप्ट है जो इन्होंने अपने पूरे पत्रकारीय जीवन पर इन्होंने लिखी है। नक्सल के एरिया में जाकर ये काम करते थे और वहाँ के अनुभव को इन्होंने इस किताब में लिखा है। आपको समय मिलेगा तो इसे पढ़िएगा। शुक्रिया हमें समय देने के लिए Ashutosh Bhardwaj. तो अगर आपको हमारी वीडियो ठीक लगता है तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे Website पर जाकर हमारे खबरों को पढ़ सकते हैं, हमारे फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हैं, हमारे ट्विटर को फॉलो कर सकते हैं। शुक्रिया, आप देखते रहिए NewsClick.